जिला स्तरीय जन सुनवाई में दिव्यांग व्यक्ति की हुई सुनवाई। आमजन की परिवेदनाओं, समस्याओं की सुनवाई एवं त्वरित समाधान के लिए barmer जिला मुख्यालय पर प्रातः 11 बजे से कलेक्टर कार्यालय के भारत निर्माण राजीव गांधी सेवा केंद्र में जिला स्तरीय जन सुनवाई का आयोजन किया गया, जिसमें ट्राई साइकिल लेकर जन सुनवाई में एक दिव्यांग व्यक्ति पहुंचा, जहां कुछ सुरक्षा करने जवान व अन्य लोगों ने उनकी मदद कर व्हीलचेयर पर बिठाकर जिला कलेक्टर के पास लेकर पहुंचे। बता दें, अरबाब खां पुत्र गुलाम खां निवासी बसरा तहसील कटरा रोड से जिला मुख्यालय जिला स्तरीय जन सुनवाई में पहुंचकर जिला कलेक्टर के सम्मुख उपस्थित होकर बताया कि मैं विकलांग व्यक्ति, मेरे खातेदारी भूमि में गागरिया से मानव रोड का निर्माण चल रहा है। उन्होंने कहा, उस कंपनी के लोगों ने मेरे खाते में मिट्टी डाल दी थी, 6 महीने से चक्कर लगा रहा हूं, लेकिन नहीं हो रही है मेरी सुनवाई। आपको बता दें, आज जिला स्तरीय जन सुनवाई में अरबाब खान ने सुनवाई में PWD अधिकारी वह जिला कलेक्टर निशांत जैन से भी निवेदन किया कि अस्थायी मेरा राशन कार्ड होने की वजह से मुझे कई परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, मुझे स्थायी राशन कार्ड बनवा कर देवे। तो जिला कलेक्टर निशांत जैन ने हाथों हाथ अधिकारियों को निर्देश दिए और अरबाब खान के कार्य पर ध्यान देने को कहा। उसके बाद अरबाब खान हंसते हुए जिला कलेक्टर को धन्यवाद देते हुए वह सुरक्षा कर्मियों का आभार जताया, जिन्होंने उसकी मदद से आज जिला कलेक्टर से जिला स्तरीय जन सुनवाई में उनके समय उपस्थित रहे। उन्होंने कहा, इस समस्या से 6 महीने से भटक रहा था, अब मुझे मिलेगी राहत। आपको बता दें, ऐसे कई मामले, पानी, सड़क कटान का रास्ता, बिजली की समस्या जैसे कई मामले कंपनियों के खिलाफ सामने आए हैं। वहीं महिलाएं भी समस्या लेकर पहुंची। राजीव गांधी सेवा केंद्र पर पुलिस जवान सुरक्षा व्यवस्था संभालते हुए आए। Jagruk Times के लिए barmer से ठाकराराम मेघवाल की रिपोर्ट।